Hello friends, welcome to A24 knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Oil Corporation Limited की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन, जो कि friends experience non executive personnel post के लिए इनवाइट की गई है। इसका ऑनलाइन फॉर्म आप कैसे फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो स्टार्ट डेट है वो 12 अक्टूबर 2020 है और लास्ट डेट इसमें अप्लाई करने की 7/11/2020 रहेगी और जो इसका फॉर्म है उसकी रिसिप्ट की जो डेट है वो 28/11/2020 आपकी रहने वाली है। तो फ्रेंड्स इससे रिलेटेड जो भी आपको जानकारी चाहिए वो आपको जॉब रास्ता डॉट कॉम पर मिल जाएगी। यहाँ पर आप विजिट कर सकते हैं और इसकी सभी डिटेल को चेक कर सकते हैं। ये इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन है जो कि रिफाइनरी डिवीजन जो कि पानीपत में निकाला गया है और इसके लिए फ्रेंड्स जूनियर इंजीनियर असिस्टेंट या फिर जूनियर क्वालिटी कंट्रोल एनालिसिस की ये वैकेंसी आपकी रहेगी। अब बात करते हैं सबसे पहले इसके ऑनलाइन पोर्टल के बारे में। तो फ्रेंड्स ये इसका ऑनलाइन पोर्टल है और यहाँ पर ही अब आपको देखिए सबसे पहले जो स्टेप ये दिए गए हैं इसमें ये फॉर्म को कंप्लीट करना होगा। सबसे पहले इंस्ट्रक्शंस की डिटेल है, पर्सनल डिटेल है, क्वालिफिकेशन है, एक्सपीरियंस है, फी डिटेल है और सबमिशन है। ये कंप्लीट करने के बाद आपका फॉर्म कंप्लीट हो जाने वाला है और उसके बाद आपको ये फॉर्म निकालकर सेंड करना होगा। अब आपको नेक्स्ट वाला ऑप्शन जो दिया गया है क्योंकि इंस्ट्रक्शन है ये आपको पढ़ने हैं और उसके बाद आप नेक्स्ट स्टेप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपका जो पर्सनल डिटेल सेक्शन है ये आपका देखिए ओपन हो जाता है। अब यहाँ पर ये डिटेल्स आपको फिल करनी है। सबसे पहले किस पोस्ट के लिए अप्लाई आप करना चाहते हैं, तो जिस भी पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हैं अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद आपका देखिए यहाँ पर नाम आपको देना है, तो सबसे पहले जो फर्स्ट नेम है वो आपको देना ज़रूरी है। मिडिल या लास्ट नेम है तो ठीक है, नहीं है आप इसको ब्लैंक छोड़ेंगे। और मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट वाला नाम आप यहाँ पर फिल करने वाले हैं। आपका जेंडर आपको सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस आपको सेलेक्ट करना है, आपकी डीओबी आपको सेलेक्ट करनी है, तो डेट मंथ एंड ईयर आप यहां पर सेलेक्ट करेंगे, आपका एज काउंट होकर आ जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहां पर एंटर करना है आपका फादर नेम और नेक्स्ट ऑप्शन में आपका मदर नेम। स्पाउस नेम यहां पर निल रहेगा क्योंकि सिंगल आपने सेलेक्ट किया है, मैरिड करते तो यहां पर अब आप अपने पति या पत्नी का नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपका रिलीजन ऑप्शन है, आपका जो भी रिलीजन है वो आप सेलेक्ट करेंगे। आपकी कैटेगरी जनरल है, आपकी कैटेगरी ईडब्ल्यूएस है या फिर आपकी कैटेगरी ओबीसी है, एससी या एसटी है, आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए जो नेम ऑफ the caste है वो आपको देना है। अगर देखिए आप एससी एसटी ओबीसी में आते हैं तो ये आपकी कैटेगरी हो गई। अब आपकी कास्ट क्या है, जाति कौन सी है वो आप मेंशन करेंगे। Date of issue of caste या ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट क्या है तो डेट मंथ एंड ईयर आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। और इशू अथॉरिटी कौन है, तहसीलदार या फिर एसडीएम जिसने भी जारी किया है उसका नाम आपको आपके कास्ट सर्टिफिकेट पर मिल जाता है, वो आप यहां पर फिल कर सकते हैं। तो ये आपको जो है डिटेल्स फिल करनी है आपके कास्ट सर्टिफिकेट की। जनरल कैंडिडेट की अगर यहां पर बात करें तो आप जनरल रहेंगे तो ये सारे ऑप्शन बंद रहेंगे। इसके बाद है स्टेट ऑफ ओरिजिन या डोमिनशियल, तो आपका जो स्टेट है जहां के आप निवासी हैं वो आप यहां पर सेलेक्ट कर सकते हैं।
इसके बाद है पर्सन विद डिसेबिलिटी का ऑप्शन। अगर आप इस कैंडिडेट में हैं तो आप यहाँ पर यस या नो कर पाएंगे, बाकी ये ऑप्शन यहाँ पर अभी आपका अवेलेबल नहीं रहेगा, क्योंकि यहाँ पर फ्रेंड्स जो फिजिकल डिसेबल कैंडिडेट है वो एप्लीकेबल नहीं है इस सेलेक्टेड पोस्ट के लिए। तो इसके लिए आप नोटिफिकेशन को ध्यान से एक बार चेक कर लें कि किस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल होंगे। अगर आप यहाँ पर अगर एलिजिबल हुए तो आपको आपकी डिटेल यहाँ पर प्रोवाइड करनी होगी। एक्स सर्विसमैन अगर आप हैं तो यस कर सकते हैं। इसके बाद आपने किस फोर्स में काम किया है, आर्मी, नेवी या air force, period of service आपकी क्या रही है वो आप बताएंगे, नहीं तो नो कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिए लायबिलिटी टू डिक्लेयर आपको देना है, तो अब यहाँ पर ये कुछ डिटेल्स हैं जो कि आप पढ़ेंगे और उसके अकॉर्डिंग आप यस या नो करेंगे। तो इसमें फ्रेंड्स मान लीजिए आपको पहले अनफिट घोषित किया गया था इसके अप्रेंटिसशिप या अपॉइंटमेंट इन रेगुलर पोस्ट के लिए, तो आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। इसके अलावा फिटनेस क्राइटेरिया का friends pre employment medical fitness guideline के अकॉर्डिंग आपको यहाँ पर मना किया गया था, तो भी आप यहाँ पर यस या नो कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर किसी का भी यस करते हैं तो उसका आंसर आपको यहाँ पर देना होगा। इसके बाद है आपका एड्रेस सेक्शन, तो यहाँ पर आपका जो भी एड्रेस है first line, second line and third line, ये आपको लिखना जरूरी है। छोटा एड्रेस है तो मैंने यहाँ पर देखिए इसको टुकड़ों में कर दिया, बड़ा एड्रेस है तो आप आराम से इसमें फिल कर लेंगे। इसके बाद आपकी सिटी कौन सी है, आपका पिन कोड क्या है और इसके बाद आपका जो स्टेट है जहाँ के आप निवासी हैं वो आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। अब यहाँ पर फ्रेंड्स नीचे है मोबाइल नंबर, 10 डिजिट का मोबाइल नंबर आप यहाँ फिल करेंगे। आपका नियरेस्ट रेलवे स्टेशन आपको यहाँ पर फिल करना है और इसके बाद आपको देनी है यहाँ पर आपकी मेल आईडी। तो ये आपकी डिटेल्स हैं जो कि आपको यहाँ पर फिल करनी होगी। ये फिल करने के बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन है अब आपके यहाँ पर अपलोड फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का। अब यहाँ पर देखिए जेपीजी फॉर्मेट में आपको अपलोड करना है और साइज आपको यहाँ पर दिया गया है कि 4 केबी से कम नहीं होना चाहिए, फोटो आपकी 10 केबी से कम नहीं होनी चाहिए और इसके बाद जेपीजी फॉर्मेट में आप ये अपलोड करेंगे। तो फ्रेंड्स फोटो एंड साइन यहाँ अपलोड करने के बाद आप जब इसका प्रीव्यू यहाँ पर चेक कर लेंगे, आपको यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करने वाले हैं। इसके बाद आपका क्वालिफिकेशन सेक्शन ओपन हो जाता है। तो देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन मिलेगी मिनिमम 3 ईयर डिप्लोमा या फिर बीएससी। तो फ्रेंड्स आपके अकॉर्डिंग जो भी आपके पास अवेलेबल है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। आपने ये फुल टाइम किया है या फिर आपने यहाँ पर ये पार्ट टाइम किया है वो आपको बताना है। आप पास हैं या नहीं है वो जानकारी देनी है। आपने ये कहाँ से किया है तो आप उसकी जानकारी दे सकते हैं। नेम ऑफ द एजुकेशन या फिर यूनिवर्सिटी का नाम आप यहाँ पर मैंशन करेंगे। Month and year of admission आपको देना है, मतलब आपने कब इसमें एडमिशन लिया था तो उसकी जानकारी आप यहां पर प्रोवाइड कर सकते हैं। इसके बाद है month and year of passing, तो आपको यहां पर आपका month and year of passing देना होगा। तो ये अपने अकॉर्डिंग आप यहां पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद ड्यूरेशन ऑफ कोर्स आपकी ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगी।
इसके बाद यहाँ पर है आपके देखिए select the mark entry pattern. तो फ्रेंड्स आपका ईयर वाइज सिस्टम था तो ईयर वाइज सेलेक्ट कीजिए, सेमेस्टर सिस्टम था सेमेस्टर वाइज सेलेक्ट कीजिए। और इसके बाद नीचे आपको बताना है ईयर या सेमेस्टर नंबर। अब देखिए अगर आपका सेमेस्टर सिस्टम है तो फर्स्ट नंबर आपका यहाँ पर आ गया, मार्क्स ऑप्टेन कितने नंबर आपने लिए थे, तो मैं अभी सैंपल के तौर पर यहाँ पर फिल कर रहा हूँ। मान के लिए आपके नंबर इतने आए थे, कितने में से आए थे, हज़ार में से, तो आप यहाँ पर इसको एंटर करेंगे और ऐड रिकॉर्ड करेंगे। आपका यहाँ पर पहला आ चुका। अब इसके बाद ये ऑटोमेटिक सेमेस्टर टू कर देगा। इसके बाद आपको सेकंड सेमेस्टर की जानकारी भी देनी है और उसके बाद यहाँ पर आपको मार्क्स की एंट्री करनी होगी। तो इस तरह से आप यहाँ पर अपने मार्क्स की एंट्री करते जाएंगे। अगर आपका यहाँ पर ईयर सिस्टम होगा तो ईयर में एंट्री कीजिए और अगर आपका सेमेस्टर सिस्टम होगा तो सेमेस्टर में एंटर कीजिए। आपके एग्रीगेट मार्क्स यहाँ पर आते जाएंगे और आपकी जो एग्रीगेट परसेंटेज है वो भी आती जाएगी। तो इस तरह से आपको आपके सेमेस्टर्स की यहाँ पर एंट्री करनी है। अगर आपके पास कोई भी other professional qualification BE, MBA, MCA भी है तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं। अगर आप परसुइंग है तो फ्रेंड्स आप परसुइंग भी कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप इसमें नो भी कर सकते हैं। तो यही डिटेल आपको यहाँ पर इस सेक्शन में फिल करनी होती है और उसके बाद आप नेक्स्ट ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अब आपका आएगा एक्सपीरियंस सेक्शन। तो देखिए एक साल का एक्सपीरियंस जो कि क्वालिफिकेशन पोस्ट क्वालिफिकेशन है वो आपका जरूरी रहेगा। तो यहाँ पर देखिए जैसे आपने ऑर्गेनाइजेशन का नाम लिख दिया तो मैं भी यहाँ पर सैंपल के तौर पर लिख रहा हूँ आपका जो है ऑर्गेनाइजेशन जहाँ पर आपने काम किया, एम्प्लॉयमेंट किया आपने या अप्रेंटिसशिप किया, तो आप इन दोनों में से भी कोई जानकारी दे सकते हैं। जॉब डिस्क्रिप्शन या नेचर ऑफ वर्क आपका क्या रहा है तो वो आप यहाँ पर दे देंगे, मतलब आप क्या काम करते थे, एम्प्लॉयर टाइप क्या था, प्राइवेट था, स्टेट गवर्नमेंट था, पीएसयू था, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। किस डेजिग्नेशन, किस पोस्ट पर आप काम करते थे वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद कब से कब तक आपने काम किया, तो आपको यहाँ पर देखिए आपको डेट, मंथ एंड ईयर ये आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप ईयर जो है सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर फ्रेंड्स कब से कब तक आपने काम किया है उसका भी ईयर आप यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद आप यहाँ पर इसको ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद आपका टोटल एक्सपीरियंस जो पीरियड है वो आ जाएगा। तो मैं अभी जैसे ही सैंपल के तौर पर यहाँ पर कुछ भी लिख देता हूँ, उसके बाद आपको ऐड करके दिखा देता हूँ। तो आप यहाँ पर जैसे ही इसको ऐड करेंगे ये इस तरह से आ जाएगा, आपका टोटल एक्सपीरियंस पीरियड यहाँ पर आ जाएगा। और यहाँ पर अगर आप कोई भी एज रिलैक्सेशन चाहते हैं तो आप यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट अप्रेंटिसशिप के तौर पर चाह ले सकते हैं। जैसे एक साल का आपको यहाँ पर मिल गया है क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस है। इसके बाद फ्रेंड्स मान लीजिए अब आपको यहाँ पर डिलीट करना है या एडिट करना है तो आप इस डिलीट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोबारा से सही एंट्री करेंगे और उसके बाद ही दोबारा इसको ऐड करेंगे, ये आपका यहाँ पर आ जाएगा और उसके बाद आप इसको नेक्स्ट कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर नेक्स्ट करने के बाद अब आपको S B I E collect system के थ्रू आपका पेमेंट आपको करना होगा। पेमेंट आपको यहाँ पर दिया गया है। अब पेमेंट कैसे करना है तो फ्रेंड्स online S B I S B I collect के माध्यम से आप इसमें जो है पेमेंट करने वाले हैं। तो पेमेंट करने के लिए फ्रेंड्स आपको इस लिंक पर क्लिक करना होगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने state bank collect system open हो जाएगा। आप इस पर यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे, उसके बाद प्रोसीड करेंगे। प्रोसीड करने के बाद यहाँ पर आप इसको ऑल इंडिया सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर जो टाइप ऑफ कॉर्पोरेट है यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा पीएसयू। इसके बाद आप इसको गो करेंगे। गो करने के बाद अब आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है इंडियन ऑयल। तो आपको यहाँ पर या तो टाइप कीजिए या फिर आप यहाँ पर इसको लिखिए। तो आप यहाँ पर लिखेंगे तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड आपको यहाँ मिल जाएगा। आप इसको सेलेक्ट करके सबमिट करेंगे। इसके बाद यहाँ पर देखिए अब आपको दो वैकेंसीज मिलेंगी, जिसमें आपको सबसे पहले नीचे दिया गया है junior engineer assistant at Panipat refinery. आप इस पर क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर है ऑनलाइन एप्लीकेशन नंबर, जो कि आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा। अब ये फ्रेंड्स आपको कहाँ से मिलेगा, तो इसके लिए फ्रेंड्स यहाँ पर जो आपका ये वाला जो सेक्शन है इसको आप नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको वैलिडेट नाउ का ऑप्शन मिलेगा। इसके लिए आप यहाँ से इसको डिक्लेयर करेंगे और वैलिडेट नाउ पर क्लिक करेंगे। अब वैलिडेट करने से पहले एक बार प्रीव्यू जरूर चेक कर ले अपने एप्लीकेशन फॉर्म का। अगर आपको लगता है कोई गलती आपने कर दी है तो आप प्रीवियस स्टेप पर जाकर डिटेल्स को सही कर सकते हैं, और अगर आपको लगता है कि कोई गलती नहीं है उसके बाद ही आप यहाँ से इसको वैलिडेट नाउ करेंगे। वैलिडेट नाउ करने के बाद आपको आपका रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा और रजिस्ट्रेशन नंबर या एप्लीकेशन नंबर आप यहाँ पर टाइप करेंगे। नेम ऑफ द पोस्ट लिखेंगे, किस पोस्ट के लिए अप्लाई आप कर रहे हैं, डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, कैटेगरी आपकी मेंशन करेंगे, कैंडिडेट का नाम, father name, mobile number, mail ID और ये सभी डिटेल वही फिल करनी है जो कि आप ऑनलाइन फॉर्म में आपने फिल की है। इसके बाद आप रिमार्क को ब्लैंक छोड़ सकते हैं, नहीं तो आप पेमेंट या पे या कोई भी फीस, ऑनलाइन फी कुछ भी लिखना चाहें लिख सकते हैं। आपका नाम, DOB, mobile number, mail ID, एक कैप्चा कोड डालकर सबमिट करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स आपका ऑनलाइन पेमेंट आप करेंगे। आप किसी भी बैंक के जो नेट बैंकिंग है, किसी भी बैंक का क्रेडिट कार्ड या आपका डेबिट कार्ड आपके पास है, आप उसका पेमेंट कर सकते हैं। और पेमेंट वेरीफाई होने के बाद ही आपका जो यहाँ पर फाइनल प्रोसीजर है वो आपका कंप्लीट होगा और इसका फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास आप रखेंगे और उसके बाद उसको वहां पर सेंड करेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए एप्लीकेशन वैलिडेट सक्सेसफुली होने के बाद अगर आपको गलती नहीं मिलती है तो आप यहाँ से इसको सबमिट कर सकते हैं, यस पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपका देखिए यहाँ पर जो रजिस्ट्रेशन या एप्लीकेशन नंबर है ये जनरेट हो जाता है और यहाँ पर एक पॉपअप विंडो आती है, तो आप इसको ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, अलाउ पॉपअप यहाँ से कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स एप्लीकेशन फॉर्म का जो पीडीएफ फाइल है वो आपकी प्राइमरी मेल आईडी पर भी सेंड कर दिया गया होगा, तो आप वहां से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं और इसको ओके कर देंगे। और ध्यान रखिएगा जो भी आपको यहां पर ऑनलाइन एप्लीकेशन नंबर मिलता है वो आप यहां फिल करेंगे और नेम ऑफ द पोस्ट बिल्कुल सही आप फिल करेंगे। और उसके बाद जब आपका पेमेंट वेरीफाई हो जाएगा उसके बाद फ्रेंड्स आपका ये फॉर्म कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है इसमें आप अपना चाहें तो व्यू एप्लीकेशन फॉर्म भी यहाँ से कर सकते हैं, आपका ईमेल एप्लीकेशन फॉर्म चेक कर सकते हैं, आपका कोई भी कॉल लेटर आता है, रिजल्ट आता है वो आप चेक कर सकते हैं, आपको आपका जो एप्लीकेशन नंबर है, डेट ऑफ बर्थ है और ये कैप्चा कोड डालकर बस यहाँ से लॉगिन करना है और अपने डिटेल्स को आप चेक कर लेंगे। तो ये सभी डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है, आप वहां पर जाकर डिटेल्स को चेक कर सकते हैं। और ये ध्यान रखिएगा, लास्ट डेट जो इसकी रिसिप्ट की है वो इसके 28/11/2020 है, मतलब आप इसको सेंड करेंगे बाई मेल भी आपको सेंड करना है तो मेल आईडी आपको दी गई है। और यहाँ पर आपको जो है इस पोस्ट ऑफिस वाला जो नंबर आपको दिया गया है, जो एड्रेस दिया गया है, इस पर आपको इसको सेंड भी करना होगा। तो आप यहाँ पर इसको ऑर्डिनरी पोस्ट के द्वारा सेंड करेंगे। तो मैंने आपको सारी प्रोसेस यहाँ पर बता दी है इस वैकेंसी से रिलेटेड, कैसे आप इसमें आवेदन करेंगे, क्या इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं और क्या-क्या आपको इस फॉर्म में फिल करना होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. And last, thanks for watching.